नमस्कार, स्वागत है आप सभी का साहित्य ज्योति में। आज हम लोग विशंभर नाथ शर्मा कौशिक जी की प्रसिद्ध रचना आदर्श विद्यार्थी को पढ़ेंगे। सर्वप्रथम हम इस पाठ के जो लेखक हैं विशंभर नाथ शर्मा कौशिक जी के जीवन परिचय को जानेंगे। जैसा कि मैं हर बार बताती हूँ कि किसी भी रचना के रचनाकार के विषय में जानना अत्यधिक आवश्यक है, क्योंकि उसके माध्यम से हम लेखक परिचय को तो जानते ही हैं, उन लेखक के विषय में तो जानते ही हैं, साथ ही साथ उनकी जो रचना धर्मिता है, उनकी जो विचारधारा है, उसे भी समझ पाते हैं। दूसरा, कई बार परीक्षा में लेखक परिचय पर आधारित प्रश्न भी आते हैं, तो हमें लेखक परिचय को जानना अत्यधिक आवश्यक है। आइए हम कौशिक जी के जीवन परिचय को देखते हैं। तो सर्वप्रथम हम देख रहे हैं कि द्विवेदी युग के यशस्वी कथाकार स्वर्गीय कौशिक जी का जन्म सन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में अंबाला छावनी में हुआ। ठीक है, तो हमें एक बात पता चली कि कौशिक जी जो है वो द्विवेदी युग के कथाकार हैं। हिंदी साहित्य के इतिहास को कई कालों में विभाजित किया जाता है, जैसे आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, आधुनिक काल। आधुनिक काल में ही प्रगतिवाद, प्रयोगवाद, छायावाद, उसी में द्विवेदी युग भी आता है। उसी द्विवेदी युग के तहत ये एक बहुत ही प्रसिद्ध कथाकार रहे हैं। इनके जो पिताजी थे हरिश्चंद्र कौशिक, वे भारतीय सरकार के पुरातत्व विभाग में उच्च पद पर कार्य करते थे। ठीक है, और यदि हम इनकी मृत्यु की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है, देहावसान हो जाता है। ठीक है, कौशिक जी की गणना द्विवेदी युग के प्रतिष्ठित कथाकारों में होती है। इनकी रचनाएं घर गृहस्थी और समाज की मान्य परंपराओं एवं हास्य व्यंग्य में काफी सफल है। यानी इनकी रचनाओं में हमें हास्य व्यंग्य एवं समाज की जो परंपराएं हैं उन पे आधारित रचना देखने को मिलती है, उन पे आधारित हमें जो परिवेश है वह देखने को मिलता है। आइए आगे देखते हैं। इनकी जो प्रसिद्ध रचना है उसमें हमें गल्प, मंदिर, कल्लोल, चित्रकला, मणिमाला, मिलन मंदिर, अत्याचार का परिणाम, रूप का राहु, माँ, भिखारिणी, दुबे जी की चिट्ठियाँ आदि इनकी प्रमुख रचनाएं रही हैं। तो इनमें से कुछ रचनाओं के नाम अवश्य याद रखने चाहिए, जैसे कि माँ और भिखारिणी, ये इनके कुछ प्रसिद्ध रचनाएं हैं। इसके अलावा चित्रकला, अब कल्लोल भी इनकी रचना है जो कि काफी प्रसिद्ध रही है। इसके अलावा मिलन मंदिर, ये सभी इनकी काफी प्रसिद्ध रचना है, परंतु अभी जो मैंने यहाँ पर कुछ रचनाओं के नाम बताए हैं वे काफी हद तक प्रसिद्ध रही हैं। आइए अब हम इनकी रचना आदर्श विद्यार्थी के सारांश को पढ़ते हैं। पूरी कहानी आप पुस्तक में से पढ़ सकते हैं, एक बार जरूर उसे पढ़ लें ताकि आपको पूरी कहानी बहुत अच्छे से समझ में आ सके। यहाँ पर हम पाठ के सारांश पर चर्चा करेंगे। तो सर्वप्रथम देखिए, विशंभर नाथ शर्मा कौशिक की कहानी आदर्श विद्यार्थी एक आदर्श कहानी है। ठीक है, ये एक आदर्शवादी कहानी है जिसमें उन्होंने एक नवयुवक विद्यार्थी, ठीक है, जो एक नवयुवक है, विद्यार्थी है, उसके चरित्र, उसके परिश्रम, विद्या के प्रति घोर निष्ठा व समर्पण तथा उसके व्यवहारिक ज्ञान के द्वारा एक विद्या के आदर्श के स्वरूप की परिकल्पना की है। यानी कि एक विद्यार्थी को कैसा होना चाहिए, उसे किस प्रकार परिश्रमी होना चाहिए, कितनी मेहनत करनी चाहिए, साथ ही साथ उसमें किस प्रकार का समर्पण होना चाहिए, निष्ठा होनी चाहिए, इसके अलावा उसे व्यवहारिक ज्ञान किस प्रकार का होना चाहिए, इसका भी वर्णन किया है। इस कहानी के माध्यम से हमें उन्होंने यह बतलाने का प्रयास किया है। तो कहानी की शुरुआत एक मेले के दृश्य से होती है। ठीक है, दीपावली का दिन रहता है और उस दिन मेला लगा रहता है और उसी मेले के दृश्य से ये कहानी शुरू होती है, जहां पर लेखक जाता है और वहां पर लेखक को खिलौने बेचता एक नवयुवक मिलता है। एक युवक उन्हें खिलौने बेचते हुए दिखाई देता है। पहली बार लेखक उससे खिलौने नहीं लेता, यानी कि जो लेखक है वो उस युवक से खिलौने नहीं लेते हैं, परंतु फिर दूसरी बार वह खिलौने ले लेते हैं। लेखक जो है वो युवक को देखकर भांप जाते हैं, यानी जैसे ही जो लेखक है वो युवक को देखते हैं तो इस बात को वो समझ जाते हैं कि वह जो युवक है वह कोई पढ़ा लिखा बच्चा है, कोई पढ़ा लिखा लड़का है, इसलिए वह नव युवक को नौकरी करने की सलाह देते हैं। उस युवक को वो जाकर कहते हैं कि तुम जो है वो नौकरी कर लो, लेकिन वो जो नवयुवक रहता है वो क्या कर देता है, इनकार कर देता है, मना कर देता है और कहता है कि जब आवश्यकता होगी तो मैं स्वयं ही नौकरी खोज लूंगा, नौकरी कर लूंगा। और इसी तरीके से कुछ मुलाकात होती है और कुछ मुलाकातों के बाद क्या होता है, वह जो लड़का रहता है वह लेखक के घर पर खिलौने देने लगता है।
तो लेखक को यह बात थोड़ी अजीब लगती है और इसलिए वह बार बार सोचते भी हैं कि यह जो है वो हमारे घर पर खिलौने देने आ जाता है और वो बच्चे को मना भी नहीं कर पाते हैं कि वो खिलौने ना ले। परंतु फिर जो है वो नवयुवक को स्वयं बुरा लगता है, उसे ऐसा लगता है कि खिलौने बेचने से लोगों के पैसे भी बर्बाद होते हैं और कुछ दिनों के बाद वे खिलौने टूट भी जाते हैं, किसी काम के नहीं रहते हैं। इसीलिए वो क्या करता है, बाद में खिलौने का व्यवसाय छोड़कर कॉपी, किताब और कलम आदि बेचना आरंभ कर देता है। और फिर कुछ दिनों के बाद क्या होता है, इस तरीके से वो हमेशा अब कॉपी किताब बेचता है और कुछ दिनों के बाद वह जो लेख लड़का रहता है वह लेखक के घर आना बंद कर देता है। तो कुछ दिनों के बाद लेखक भी उस लड़के को भूल जाते हैं, लेकिन फिर इसी दौरान लेखक को जब अपने लड़के के दाखिले के सिलसिले में स्कूल जाता है, वहाँ नवयुवक को शिक्षक के रूप में देखकर आश्चर्यचकित होता है। अब लेखक को अपने बच्चे की एडमिशन करानी रहती है, स्कूल में भर्ती करानी रहती है, तो वो स्कूल जाते हैं और वहाँ पर वह उसी नवयुवक को देखते हैं और देखते हैं कि वह जो नवयुवक है वहाँ पर शिक्षक के रूप में काम कर रहा है। तो उसे बड़ा ही आश्चर्य होता है कि पहले तो यह लड़का जो है वो खिलौने बेच रहा था, फिर कॉपी किताब बेच रहा था और अब यह यहाँ पर विद्यालय में एक शिक्षक के रूप में है। तो उन्हें यह चीज देखकर बहुत ही आश्चर्य होता है। फिर लेखक जो है उस नवयुवक से बात करते हैं। तो नवयुवक बताता है कि पिता की मृत्यु के बाद पढ़ाई छोड़ने की नौबत आ गई थी, लेकिन पढ़ाई के प्रति समर्पण के कारण उसने खिलौने बेचने का काम शुरू किया और पढ़ाई जारी रखी। यानी उसमें विद्या अनुराग था, पढ़ने की इच्छा थी, घोर लगन थी। इसी के कारण इतनी मुश्किल भरी परिस्थिति में भी जब उसके पिता की मृत्यु हो जाती है, जहाँ पर सामान्य जीवन चलाने के लिए भी जो पैसे होते हैं उसकी कमी पड़ती है, वहाँ पर वह सोचता है कि वह किसी तरह काम करके अपना जीवन तो चलाए ही, साथ ही पढ़ाई भी करे, क्योंकि उसे पढ़ना बहुत ही पसंद था और इसीलिए वह खिलौने बेचने का काम शुरू करता है और अपनी पढ़ाई को जारी रखता है। इस प्रकार उसने बीए की पढ़ाई पूरी की। उसके अच्छे अंक देखकर कॉलेज के प्रिंसिपल ने अपने खर्चे पर बीएड करवाया और उसके बाद वह इस विद्यालय में शिक्षक के रूप में नियुक्त हुआ। तो क्योंकि वो पढ़ने में बहुत ही अच्छा था, मेहनती था, परिश्रमी, लगन थी उसमें, घोर निष्ठा पढ़ाई के प्रति और समर्पण की भावना थी, इसलिए इतनी मुसीबतें झेल कर भी वो पढ़ाई करता है और किसी तरह अपनी बीए की पढ़ाई पूरी करता है। उसमें उसके अच्छे अंक आते हैं तो उस कॉलेज के जो प्रिंसिपल रहते हैं वह इस चीज़ को देखकर अपने खर्चे पर उसे बीएड करवाते हैं। शिक्षक बनने के लिए बीएड की पढ़ाई करना आवश्यक होता है, वो पढ़ाई करवाते हैं और उसके बाद उसी विद्यालय में वह शिक्षक के रूप में नियुक्त भी होता है। तो इस चीज़ को देखकर लेखक को बहुत ही खुशी होती है, लेखक को यह बात जानकर बहुत ही अच्छा महसूस होता है और इसीलिए लेखक अंतिम में कहते भी हैं कि आप धन्य हैं। उस नवयुवक को कहते हैं कि आप धन्य हैं क्योंकि हज़ारों अमीर लड़के अनपढ़ रह जाते हैं और अपने कोई साधन ना रहते हुए, अमीर लड़के होते हैं, उनके पास सारे पैसे, रुपए, संसाधन सभी कुछ रहते हैं, फिर भी वो पढ़ाई नहीं कर पाते हैं क्योंकि उनमें विद्या अनुराग नहीं रहता है। विद्या के प्रति प्रेम, समर्पण की भावना, घोर निष्ठा की भावना नहीं रहती है। परंतु इतने अभाव के बाद भी आपके पास कोई साधन नहीं है, फिर भी आपने इतने अभाव के बाद भी अपनी पढ़ाई पूरी की, ये कोई साधारण बात नहीं है। तो ऐसे बुद्धिमान लोग बहुत ही कम होते हैं। इस बात को लेखक अंतिम पंक्ति में ये बात कहता भी है। तो बच्चों, आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि यहाँ पर लेखक ने हमें इस कहानी के माध्यम से यह बतलाया है कि विद्या के प्रति यदि प्रेम हो, निष्ठा हो, समर्पण की भावना हो, तो कोई भी मुसीबत की परिस्थिति हमें पीछे नहीं हटा सकती है। चाहे कैसी भी परिस्थिति हो, हम निरंतर आगे बढ़ सकते हैं। ठीक, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित जो प्रश्न उत्तर है उसे देखते हैं। तो सर्वप्रथम देखिए, आप सबके सामने इस पाठ से संबंधित जो वस्तुनिष्ठ प्रश्न है उसे देखेंगे। पहला प्रश्न है कि लेखक किस दिन खिलौने खरीदने बाजार पहुंचा? तो इसमें ये पहला प्रश्न है, क नंबर प्रश्न है कि लेखक किस दिन खरीद खिलौने खरीदने बाजार पहुंचा। इसके चार विकल्प दिए गए हैं। पहला विकल्प है होली, दूसरा दीपावली, तीसरा दशहरा और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो यदि आप पुस्तक खोल के कहानी की पहली पंक्ति को पढ़ेंगे तो उस पहली पंक्ति में ही कहा गया है कि दीपावली का दिन था जिस दिन लेखक खिलौने खरीदने बाजार पहुंचा था। ठीक है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है दीपावली। ठीक, दूसरा ख नंबर प्रश्न, लेखक को किस बात पर आश्चर्य हुआ? इसके चार विकल्प, पहला नवयुवक के साहस पर, दूसरा बाजार में खिलौने की बड़ी-बड़ी दुकानें देखकर, तीसरा नवयुवक के हाथ में साधारण आकार की डलिया देखकर और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वह है पहला वाला, नवयुवक के साहस पर। लेखक को बहुत ही आश्चर्य होता है। क्यों? क्योंकि जिस मेले में बड़े-बड़े खिलौने की दुकान थी उसमें वह लड़का अकेले खड़े होकर अपनी छोटी सी खिलौनों की दुकान या कह सकते हैं कुछ खिलौने लेकर वह खड़ा था और खिलौनों को बेच रहा था। तो ये एक बहुत ही साहस की बात है। साधारण अगर कोई व्यक्ति रहे तो वह यही ना सोचेगा कि इतनी बड़ी-बड़ी खिलौने की दुकान है, हमारी छोटी सी खिलौनों को कौन खरीदेगा, वहां पर वो खिलौने का दुकान लगाएगा ही नहीं। लेकिन नवयुवक के भीतर बहुत ही साहस था।
कि इतने बड़े बड़े खिलौने की दुकान के सामने वह अपनी छोटी सी खिलौने की दुकान लगाता है। तो इसे देखकर लेखक को बहुत ही आश्चर्य होता है। नवयुवक के साहस पर लेखक को आश्चर्य होता है। तीसरा, लेखक किस महीने में अपने पुत्र को स्कूल में भर्ती कराने के लिए ले गया? पहला देखिए विकल्प, मई, दूसरा जून, तीसरा जुलाई और चौथा मार्च। तो जुलाई का महीना रहता है जब लेखक अपने बच्चे की भर्ती कराने के लिए स्कूल जाता है। इसका सही उत्तर है जुलाई में। घ नंबर प्रश्न देखिए, नवयुवक कितने रुपए मासिक पर, मासिक यानी महीने पर अध्यापक का पद प्राप्त किया? यानी कि शिक्षक के रूप में नियुक्त होने पर उसे प्रति महीने कितने रुपए मिले? ठीक है, तो वह उसे सौ रुपए महीना, उसका जो वेतन था वो सौ रुपए का था। ठीक है, और अंगा नंबर प्रश्न, आदर्श विद्यार्थी किस प्रकार की कहानी है? तो एक नंबर है मनोवैज्ञानिक, दूसरा सामाजिक, तीसरा पौराणिक और इनमें से कोई नहीं। तो जैसा कि हमने लेखक परिचय में ही पढ़ा था कि कौशिक जी की जो रचनाएं होती हैं वो सामाजिक परंपराओं पर, मान्यताओं पर आधारित होती हैं और इस कहानी में भी हमें सामाजिक चरिचित चरित्र दिखाई देता है, एक आदर्श चरित्र दिखाई देता है। किस प्रकार मुसीबत की परिस्थिति में भी जो नवयुवक है वह घबराता नहीं है और अपने विद्या के प्रति जो प्रेम की भावना है उसको बनाए रखता है। तो इसका जो सही उत्तर है वह है दूसरा, ठीक है, सामाजिक। आदर्श विद्यार्थी एक सामाजिक कहानी है। ठीक, आइए अब हम इस पाठ से संबंधित लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं। ठीक है, देखिए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। पहला प्रश्न, एक नवयुवक को बाजार में खिलौने बेचते देखकर लेखक के मन में क्या प्रतिक्रिया हुई, यानी लेखक ने क्या सोचा? उत्तर देखिए, नवयुवक को बाजार में खिलौने बेचते देखकर लेखक को लगा कि जिस बाजार में इतनी बड़ी बड़ी खिलौने की दुकान है वहां भी भला इसके खिलौने कैसे बिकेंगे। लेखक इस बात को सोचता है। दूसरा प्रश्न, नवयुवक की किस बात पर लेखक को आश्चर्य हुआ? उत्तर देखिए, नवयुवक के साहस पर, ठीक है, लेखक को आश्चर्य हुआ। मैंने पहले ही बहुविकल्पी प्रश्न में बताया था ना आपको कि नवयुवक बहुत ही साहसी है, वो किसी भी परिस्थिति से घबराता नहीं है। तो इस चीज को देखकर लेखक को बहुत ज्यादा आश्चर्य होता है।
तीसरा नंबर प्रश्न, लेखक द्वारा नौकरी खोजने में मदद करने का प्रस्ताव देने पर नवयुवक ने क्या कहा? उत्तर, लेखक द्वारा नौकरी खोजने में मदद के प्रस्ताव पर नवयुवक ने मना करते हुए कहा कि उचित समय आने पर वह नौकरी कर लेगा, क्योंकि उस वक्त तो वह पढ़ाई कर रहा था ना, तो अभी वो नौकरी नहीं कर सकता था। इसीलिए वो कहता है कि जब उचित समय आएगा तो मैं स्वयं ही नौकरी कर लूंगा। ठीक है, चौथा नंबर प्रश्न देखते हैं, नवयुवक खिलौने बेचना छोड़कर क्या बेचने लगा? उत्तर, नवयुवक खिलौने बेचना छोड़कर किताब, कलम, पेंसिल इत्यादि बेचने लगा, क्योंकि उसे लगता है कि खिलौने बेचने से क्या होता है, लोगों के पैसे जाते हैं और खिलौने क्या है कुछ दिनों के बाद ही टूट जाते हैं, किसी काम के नहीं रहते हैं। इसलिए वो सोचता है कि कुछ उपयोगी वस्तु मुझे बेचनी चाहिए और इसीलिए वो किताब, कलम, पेंसिल ये सब बेचने लगता है। पांचवा प्रश्न, नवयुवक दशहरे के दिन क्यों चिंतित था? उत्तर देखिए, पिता की मृत्यु के साथ ही उसके जीवन निर्वाह और पढ़ाई का खर्च बंद हो जाने के कारण अंधकारमय वर्तमान और भविष्य की चिंता सताने लगी। ठीक है, तो सताने लगी। तो इसलिए नवयुवक जो था वो बहुत ही चिंतित था। दशहरे के दिन वो चिंतित था क्योंकि उसके पिता की मृत्यु हो गई है, तो अब उसका जो जीवन है वो किस तरीके से चलेगा, कैसे उसकी पढ़ाई लिखाई होगी, क्योंकि उसके लिए उसके खर्च जो थे वो पिता उठाते थे और अब पिताजी नहीं रहे तो अब उसके खर्च कैसे चलेंगे, कैसे वो पढ़ाई करेगा। तो उसे अपना जो वर्तमान और भविष्य है वह दोनों ही अंधकारमय नजर आता है और इसीलिए वो बहुत ज़्यादा चिंतित रहता है। ठीक है, तो यहाँ पर इस पाठ से संबंधित जो लघुत्तरीय प्रश्न थे वह भी समाप्त हो गए। तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही करेंगे। इसके बाद वाली वीडियो में हम लोग इस पाठ से संबंधित जो बोधमूलक प्रश्न है, व्याख्यामूलक प्रश्न है एवं भाषा बोध यानी कि जो व्याकरण संबंधी प्रश्न है उसे करेंगे। तो उस वीडियो को देखना भी ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।